देखकर मेरे जुनून को नास फरमाते हुए, मौश शर्माती है मेरे साम में आते हुए आप तमाम लुग जानते हैं कि अक्बरुद्दीन उवेशी साहब और रंगाबाद पहुचे हुए हैं और वो इमत्यार जलील के प्रिचार प्रसार के लिए पहुचे हैं आगे हम आपको उनका पूरे स्पीच सुनाने वाले हैं लगभग एक घंटे तक उन्होंने जो है वो महरास्ट की सरजमीन पर जम करके बोरा है हम उनके किसी वीडियो के एक हिस्से को आपको दिखाना नहीं चाहते हैं हम चाहते हैं कि आप उनके पूरे वीडियो को देखे ताकि आपको पता चल सके किस तरह से सदुद्दीन वैसी के भाई अक्पर उद्दीन वैसी ने विधान सभा चुनाव के बीच जो है ए आयमायम का बिगुल पूरे महरास्ट में फोक दिया है जिस बेबाकी के साथ उन गरशता गूंचता गाता हुआ वलवलों से बरख की मानिन लहराता हुआ मौत के साएं में रहकर मौत पर च्छाया हुआ मौत के साएं में रहकर मौत पर च्छाया हुआ काम है मेरा तगयर नाम है मेरा शबाब मेरा नारा इत्धाद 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 ये जोश मलियाबादी के घजल कैशार है और जोश शाब से माफी मांगता हूँ के इस में मैंने कुछ तर्मीम की है के काम है मेरा तगयर नाम है मेरा शबाब मेरा नारा इत्धाद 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 कहा है बेशक माफ करना मुझे ये नारा पसंद नहीं मैं शेर नहीं हूँ मैं मुहम्म्ट मुस्तिफा स provide का गुलावों के गुलावों के गुलावों के गुलावों मैं शेर नहो ना मुझे शेर बनना है दस साल पहने भी अगर माराश्ट्वा का रुख किया था तो आपको शेर बनाने के लिए रुख किया था क्या शेर बनना है शेर बनना है आसान सा है नमास के पावन बन जाओ खुरान को तर्जुमे से पढ़ो सुन्न ते रसुल्ला को अपने जिंदगी का हिस्सा बना लो यतीमों के सर पर हाथ रखो बेवाओं की मदद करो जल्म के खिलाफ आवाज बुलंद करो और दुनिया तुम्हे शेर कहके पुकारेगी आसान दस साल पहले भी अगर आपके दर्मियान में आया था तो इत्याद के पेगाम को लेकर आया था उस इत्याद के जरीए ना इनसाफियों को इनसाफ में बदल ना चाहता था हक तल्फी को हक में तब्दील करना चाहता था ना इनसाफियों को इनसाफ में बदलना चाहता था और हमारे वजूद के जरीए हम को खत्म करने वालों को यह पेगाम देना चाहता था कि यह मुल्क जितना माथे पे तिलक लगाने वाले का है सर पे पगड़ी बानने वाले का है उतना ही यह मुल्क चेहरे पे दाड़ी रखने और सर पे टोपी पहनने वाले का भी है यही पैगाम था और यही कोशिश थी जिसको लेकर हम आगे बढ़े थे 2014 में और उस 2014 में माराश्ट्रा के 18,000 किलोमेटर का फासला मैंने अपनी गाड़ी में तै किया था अपनी जान को हतेली में रखकर दराया गया धमकाया गया लेकिन न डरे न धबराये बेखौफ होकर बेवाकी के साथ इजारे हक को बयान किया और सिर्फ और सिर्फ आप से अगर इलतिजा की आप से दर्खास की और आप से अगर गुजारिस की तो सिर्फ और सिर्फ इत्धाद इत्धाद और इत्धाद कहा मैं ये भी याद दिलाओं कि अग्बरुद्दीन वेसी दस साल पहले भी अगर आया था तो इत्धात के लिए आवास को ढ़ाई थी दरकास की थी तो अपने इस शेरवानी के दामन को फैला कर अपने कलमगो भाईयों के सामने एक इत्धात का भिकारी बनकर अपनी शेरवानी के इस तुकुले को आगे बना था और यही कहा था कि ये इत्धात का भिकारी आया है तुम अपने इत्धात की खैरात मेरे दामन में दाल दो अल्लाँ उसके रसूल की खस्म अकबर अधियर वैसी को अल्ला ने इज़त दी शौरत दी, नाम दिया, सब कुछ दिया लेकिन एक बात काओंगा मनलस इतिहाद अलमुस्लमीन के सबसे छोटे और सबसे आखिर का अगर कोई लीडर है तो अग्बर उग्दीनों वैसी है ना पहले बड़ा बनने की खाहिश थी ना आज है मैं तो सबसे छोटा हूँ आप सब मुझसे बड़े हैं और आप इनसे भी बड़े हैं और इनके बाद और आपके बाद में मैं हूँ इस चीज़ को याद रखो इस चीज़ को याद रखो खयादत खयादत एक अजीम जिम्मेदारी है खयादत एक अजीम जिम्मेदारी है और सद्खे दिल और बेगर्ज होकर जो खिद्मत करेगा तो अल्लाः उसकी ख्यादत में इस्तेहकाम और मजबूती देगा क्योंकि मुझे मेरे वालिद और सालारे मिल्लत में मुझे से कहा ख्यादत आसान नहीं अगर ख्यादत करना है तो बेगर्ज बन जाओ तो जब गर्ज वाले की तकलीफ का एसास होगा जब सुमारी ख्यादत में गर्ज आ जाएगा तो फिर वह ख्यादत मजबूत नहीं हो सकती खुदाराई जवाद को समझो मिल्लत की फलाव बहबूद मिल्लत की तरकी मिल्लत की खुशाली के लिए अपने जाद की खुशियों की खुर्बानी देनी होगी अगर ख्यादत करने का अगर किसी को जौख है या शौख है बगएर किसी लालच बगएर किसी मफाद से अगर कोई आगे बढ़ता है तो अल्ला सुभानाओ ताला उसको कामिया भी वो कामरामी अता करता अगर आज मैं यहां खड़ा हूँ तो लोग समझेंगे के दस बरस बाद अक्बर अगर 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 दिन वे सियां आया है तो याद दिलाना चाहता हूँ दस बरस पहले इंत्यास जलील नहीं थे दस बरस पहले वारस पटान नहीं थे दस बरस पहले हमारे मालेगाओं के मिले साब नहीं थे मुफ्ती साब नहीं थे द Azerbaijanis पहले हमारे धुलिया के मिले नहीं थे अरे मैं खयादत बनाने होया था खयादत बनी मारास्ठा की बागवदोर इन जिम्हेदार हातों के हवाले किया और इन जिम्हेदार हातों ने इस खयादत को आगे बढ़ाने की ले जाने की बड़ी ही इमानदारी के साथ पूरे खुलूस के साथ कोशिश की बैरिस्टर असदुद्दीन वेसी साथ की ख्यादत में और आज दजबर अजबाद अगर आया हूँ तो इस ख्यादत को मजबूत करते हुए इनको आगे बढ़ाकर इनके पीछे मंदलिस के जंडे को ठामने के लिए आया अक्बर अद्दीन वेसी को कभी किसी चीज़ की खायश और हस्रत नहीं हर वक्त यही पेगाम वदावत देता रहा आज भी दे रहा हूँ आपकी सरजमीन से आओ खाब लोगवानों से दर्खास थे नेक लोगों से दर्खास थे वकलाओं से डाक्टरों से इंजिनियर से मिल्लत कर दर्ब रखने वालों से इलते जाए आओ जज़वे को लेकर आओ दियानत के साथ आओ इखलास के साथ आओ मैं अपनी कुर्सी पर तुम को बिठाओंगा और तुम्हारे खदमों के पास खुद बैट जाओंगा जमाती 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 जमात अगर ये इतिहाद की अहिमियत है, अगर ये इतिहाद है, जवाद है, तो यखीन मानो, हम शेर हैं। अगर ये इतिहाद नहीं, जमात नहीं, तो फिर कुछ भी नहीं। खुदारा समझाओ, आज इतिखाबात का वक्त है, इतिखाबी मैदान में कई जमाते हैं, हजारों जमाते मैं कहूंगा, और शायद मैं गलत नहों, तो विड्राइल के बाद, खरीब चार हजार से जाहिए, उम्मीदवार अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। चार हजार से जाहिए, बेशुमार जमाते हैं, दस साल पहले, बी जेपी थी, शिवसेना थी, और राश्रवादी कॉंग्रस थी, कई पर समाजवादी पाटी भी थी, लेकिन आज, कॉंग्रस है, दो NCP है, पवार NCP, शरत पवार, अजित पवार NCP, दो शिवसेना है, शिंडे सेना, ठाकरे सेना। अरे आप, अंदाजा लगाई हैं, कितनी पाटियां हो गई हैं, मेरा एक ही सवाल है, मेरा एक ही सवाल है, हिंड़ तुआ, पे अमल करने वाली जमाते, शिवसेना, भारत या जनतापार्टी, सही है न, हिंड़ तुआ, अब, हिंड़ तुआ, कि आइडियालोजी पे खाएं मेरे रहने वाली, शिवसेना के दो तुकड़े हो गए, हो गए दो तुकड़े, आइडियालोजी तो दोनों की है एक ही, अब सवाल ये है, कि कांग्रेस ने, उद्धव ठाकरे से इतिहाद किया, पवार ने, उद्धव ठाकरे से इतिहाद किया, और एक, तीन पार्टियों का एक गुड़ बना, तो मैं ये पूछना चाहता हूँ, उद्धव ठाकरे जी, क्या आप हिंदु तुआ का सबख, राहुल और प्रियंका गान्दी को पढ़ाने में कामियाब हो गए या नहीं हुए? मेरा सवाल है, राहुल और प्रियंका, क्या आप कांगरेस के सेकुलरिजम का सबख पढ़ाने में, उद्धव ठाकरे को कामियाब हुए या नहीं हुए? फिर मेरा सवाल है, शरत पवार सहाब, क्या आप सेकुलरिजम का, या आपकी जो भी आइडियोलजी है, उसका सबख, उद्धव ठाकरे और उस सेना को पढ़ाने में कामियाब हुए, या उद्धव ठाकरे हिंदु तुआ का सबख पढ़ाने में, आपको कामियाब हुए? चले ये इनका हो गया, तो अब दूसरी तरफ, अब हम देखते हैं, क्या जित पवार, तो मैं पूछना चाहता हूँ, क्या जित पवार, शिंडे के सबख को पढ़ लिए, समझ लिए, या शिंडे ने पवार को नया सबख पढ़ाया, नया सिकाया, या फिर बीजे पी ने, अजित पवार और शिंडे को सबख पढ़ा दिया, या फिर अजित पवार ने, अपने करप्शन का सबख, मुदी को और योगी को पढ़ा दिया, वो समझ गए, बताओ क्या है, कहा है आइडियोलिजी, कहा है बुनियादी उसूल, अरे इनके पास, कोई बुनियादी उसूल नहीं, कोई आइडियोलिजी नहीं, अगर कुछ चाहिए, तो इनको इख़दार चाहिए, इनको गद्दी चाहिए, इनको तख़दार चाहिए, लेकिन हम को, हम क्या समझते हैं, जो लोग यह समझ रहे हैं, कि मजलस तहाद अलमस्लमीन, वे इम्तियाद जलील और अगराज से नाकाम होगे, और वे क्यामियाब होगे, तो उन एमखों को, उन नादानों को, उन नासमझों को, यह कहना चाहता हूँ, منجلس اتحاد المسلمین वो है जो दिलों को फते करती है हकीखी फाते वो नहीं जो जीते और जमीन को फते कर ले हकीखी फाते वो होता है जो दिलों को जीता है और दिलों को फते करता है हमारा काम हम दिलों को जीतना है दिलों को फत्य करना है हमारा काम अख्तदार के कुरसियों पर बैट कर मज़े लूटना नहीं है हम सचे दिल से सद्खे दिल से अवाम की तर्जमानी करते हैं उनके मसाइल को उठाते हैं चाहे एवाने पार्लिमेंट हो या एवाने असंबली हो मजलस इतिहाद अलमस्लमीन मसाइल को उठा रही है मजलस इतिहाद अलमस्लमीन बेशक मुसलमानों की आवाज बनती है मुसलमानों के मसाइल को उठाती है लेकिन उसके साथ हर मजलूम की आवाज भी बनती है दलितों की भी आवाज बनती है तो हर किसी की आवाज बनती है बैकवर्ट क्लास की बनती है OBC की बनती है मराथा समाच की बनती है तो हर समाच की आवाज बनती है बेशक अग्बरुद्दीन वे इसी मुसल्मान है म curve मा प्रने वाला मुसल्मान हो मझे नाज है मुसल्मान होने पर तो मुझे फक्र है हिंडोस्तानी होने पर मैं फक्र से कहता हूँ कि मैं हिंडोस्तानी हूं हम हर एक के मसाहिल उठाते यहां पर बैठें हमारे दलिज समाच के लोग हैं दूसरे समाच के लोग हैं बैकवर्ट क्लासिस के हैं मुसल्मान भी हैं हर कोई है मैं यही बात कहना चाहता हूँ हाँ मुसल्मान की आवाज बनकर मुसल्मान के मसाइल को उठाते हैं मैं उठाता हूँ मुझे शर्मिन नगी नहीं है इस बात का इखरार करते हुए कि मुसल्मान हूँ मुसल्मानों की आवाज बनता हूँ मुसल्मान की तकलीफ को बयान करता हूँ मुसल्मान की हक तलफी पे लगता हूँ मुसल्मान की हक की लड़ाई लड़ता हो और नाइंसाफी पर आवास को भुलंद करता हो इसलिए के मैंने इसलिए इसलिए के मैंने दस्तूर पर हल्फ लिया है बहसियत रुकने असंबली अवामी नुमाइंदे मेरी जिम्मेदारी है के मैं सबसे पीछे वाले को आगे लओ पिछ्डे हुए को ताख़द दूँ तंजोर को खुवत दूँ और जो आखरी में है उसको आगे बढ़ाओ क्या लीडर की जिम्मेदारी नहीं क्या कोई ये इस बास से इंकार कर सकेगा कि हिंदुस्तान की सबसे बड़ी अखलियत मुसल्मान रोजी रोटी कपड़ा मकान तालीम खुशाली में सबसे पीछे है और आज हमारी कोशिश वो पीछे जो मुसल्मान है उसको आगे लाएं हमारी कोशिश वो पिछला हुआ मुसल्मान उसको आगे लाएं अल्ला उसके रसूल की खसम जब मुसल्मान आगे आजाएगा तो अगर पीछे बरामन रहा तो इस बरामन को भी आगे लाने के कामन करे यह क्योंकि हमने तस्तूर पे अलफ लिया है कि छोड़ों को कंजोरों को आगे बढ़ाना हमारी जिम्मेदारी है यह हमारी सोच है लेकिन हमारी सोच को मीडिया हाउस अभी इम्तिया जलील साब ने मुझे का कि इनके साथे साथ वो आपके दोस्त आए हैं तो यह हमारे दोस्त हम को बताते हैं कि हम कमीनल हैं हम को बताते हैं कि हम भड़काओ भाशन देते हैं भड़काओं नहीं रहते हम हग बयान करते हैं वो अलग बात है कि हमारी हग बयानी का जवाब इनके पास नहीं होता तो उसको भड़काओं बना देते हैं आज ही मैंने आज ही मैंने किसी न्यूस चैनल में देखा जिसमें योगी अदितेनाथ ने अपनी तखरीर में का कि बटोगे तो कटोगे लोग काफी इतरास कर रहे हैं उस बात पर मगर मैं ये कहूँगा बीफ के नाम पर माब लिंचिंग के नाम पर घर वाकसी के नाम पर सर पे टोपी पहने के नाम पर दाड़ी पाले के नाम पर जो तुम काट रहे हो क्या ये तुम्हारी नफरत हिंदुस्तान के सबसे बड़ी अखलियत से क्या ये मुलक को कमजोर नहीं कर रही है इसका जवाब दो मुझे अगर हिंदु और मुसल्मान को तुम लडाओगे हिंदु और मुसल्मानों को नसरत कराओगे तो कह ये मुलक को कमजोर करने के बराबर नहीं है और अगर मैं कह रहा हूँ नरंडर मोगी आयो जी जिता तेरा हिंदुस्ताने होताँ मेरा भी हिंदुस्ताने है हिंदुस्तान ना तेरी जागीर है ना मेरी जागीर है हिंदुस्तान हिंदु मुस्लिम सिक इसाई पारसी हर मज़भ के मानने वालों का है मजभ भगवान अल्ला गौट तो नहीं मानने वाले का भी है किसी एक का नहीं है हम ये बात कहते हैं तो इनको बुरा दिखता है अरे इस मुल्क का सबसे बड़ा मसला चाहे बेरोजगारी इस मुल्क का सबसे बड़ा मसला चाहे महगाई इस मुल्क का सबसे बड़ा मसला चाहे हर दो मिनट तीन मिनट को रेब होते हैं इस मुलक का सबसे बड़ा मसला क्या है ग्राइजवेट्स को नोक्रियां इस मुलक का सबसे बड़ा मसला क्या है मुलक की कमजोर एकॉनमी को मजबूत करना इस मुलक का सबसे बड़ा मसला क्या है पेटरोल डिजल गैस की बढ़ती हुई खीमतों को नीचे लाना इस मुल्क का सबसे बड़ा मसला क्या है रुपिय की गिर्ती हुई खदर को उचा करना आप बताओ क्या बेरुजगारी को दूर करने कुछ हो रहा है महिंगाई को दूर करने कुछ हो रहा है क्या बेघर लोगों को घर देने के लिए कुछ हो रहा है कुछ नहीं हो रहा है सिर्फ इस मुलक को मजभ़ब के नाम पर बाटने की बात कर रहे योगी की तखरीर को मैंने सुना बतोगे तो कटोगे का उसके बात का के जाद पात की सियासत अरे जाद पात की सियासत बोलने वारे तु यू ये क्यों नहीं कहता कि मजभब की सियास्ट नहीं करनी चाहिए ये बात क्यूं नहीं कहते हैं ये तो मजभब की सियास्ट करेंगे नफरत के बींच को बोते जाएंगे असल मसाइल से तवज्जव हटाते रहेंगे अगर कुछ है तो तलाख सलासा अरे तलाख सलासा मसला नहीं है हर मिनत में होने वाला एक रेप ये हिंदुस्तान का सबसे बड़ा मसला है एक आरत रात के अंदेरे में घूम नहीं सकती खेतों में उसकी इज़त और इसमत को लुटेरे लूट रहे हैं ये मसला है अरे इस पे बात करो इस पे कुछ करो नहीं मुसल्मान ऐसा मुसल्मान के इतने दीवी मुसल्मान ऐसा करा मुसल्मान ऐसा करा आप बताओ तलाक सलासा हो गया C.A.A.N.R.C C.A.A.N.R.C पालिमेंट में थे इंत्याज जलील साब हर मसले पर अरे आप बताओ आज मैं याँ खड़े हो कर कह रहा हूँ जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ मंजलस इत्याद अलमसल्मीन के एक जिम्मेदार लीडर की हैसिए से कह रहा हूँ और ये एलाइन कर रहा हूँ के मराठा समाज के लिए जो रिजर्वेशन की तहरीख चला रहे है उनके लीडर मैं उनसे कहूँगा हमारा पूरा साथ आपके साथ है हमारा पूरा तावन आपके साथ है हम पूरी कोशिश करेंगे मगर उसके साथे साथ मैं ये भी कहूँगा इत्धाद होता है न तो इत्धाद बेनुल मजलुमीन होना चाहिए इत्धाद बेनुल मजलुमीन होना चाहिए हिंदुस्तान में जल्म का शिकार अगर कोई है तो वो मुसल्मान है हिंदुस्तान में जुल्म का शिकार अगर कोई है तो वो दलिट है हिंदुस्तान में जुल्म का शिकार अगर कोई है तो वो पसमानदा तबहात है चलो आओ मराठा दलिट और मुसल्मान इतिहाद बेन मुजलुमीन बन जाते है और अपने जलम के खिलाफ आवाज को बुलंद करते है मगर में बात मेरी बात कतम नहीं हुई मैं हमारे मराथा समाच के बड़े लीडर जो एतिजाज कर रहे हैं भूकरताल में बेठे उनसे कहना चाहता हूँ सिर्फ जरंगे पातिल साथ सिर्फ मराथा समाच पिछड़ा हुआ नहीं है पूरा मरठ वाड़ा भी पिछड़ा हुआ है क्या मरठ वाड़ा पिछड़ा हुआ नहीं है क्या मरठ वाड़ा का हिस्सा पूरा सबसे पीछे नहीं है मारास्ट्रा के तीन से एक हिस्सा है मुंबई, पूना ये सारी चीदों का दूसरा हिस्सा है विधरत का तीसरा हिस्सा है मरटवाडे का इन तीनों हिस्सों में सबसे पिछला सबसे पीछे कौन है मरटवाडा है चलो मरटवाडा की रिजर्वेशन के साथ हम मरटवाडा की खुशाली के लिवे जिते जायत करते हैं तीस साल पहले या बेचे हैं मेरे मरटवाई मरटवाई बहुत है जब मैं मरटवाई कहता हूँ तो सिर्फ मुसल्मान सिर्फ हिंदू मरटवाई नहीं होता मुसल्मान भी मरथा है दलिद भी मरथा है और मरथवारा में रहने वाला हर कोई मरथा है अब मैं कहता हूं तीस साल हुए मीडिया वालो जरा तवज्जो तीस साल हुए थर्टी यर्स तीस साल हुए क्रियेशन मतलब एक कॉंस्ट्यूशनल बॉडी बनाई गए क्या आप जानते हो बॉडी क्या है मरथवारा स्टैटिचरी डिवेलपमेंटल डिवेलपमेंट बोर्ड मरथवारा स्टैटिचरी डिवेलपमेंट बोर्ड जो सिर्फ मरथवारा के लिए बनाया गया कागस पे तो है पैसा नहीं है कुछ नहीं देते चलो मरथवारा स्टैटिचरी डिवेलपमेंटल बोर्ड को पचास हजार कोड का पहला मुतालिबा करते हैं इतजास करेंगे और मार्टवारा को मागे बाएंगे या तयार हो या तयार हो मरटवारा का किसान खुदकशी कर रहा है मरटवारा के लोग पानी के लिए तरस रहे हैं मरटवारा के लोग दवाखानों के लिए तरप रहे हैं दवाखाने नहीं है सौ सौ दो दो सौ किलो मिटर को जाना पड़ता है पूरे मरटवारा में सूपर स्पेशालिटी के एक या दो दवाखाने क्या चाहिए एक गरीब को क्या चाहिए रोजी रोटी बीमारी पर इलाज का इंतजाम आज है या नहीं बताओ क्या नाम के बदलने से रोजी मिल जाएगी क्या नाम के बदलने से रोटी मिल जाएगी क्या नाम के बदलने से किसानों की खुदकशी रुख जाएगी क्या नाम के बदलने से पानी की प्यास मिट जाएगी क्या नाम के बदलने से क्या बीमार को शिफा मिल जाएगी क्या नाम के बदलने से खरसदार किसान के खरसदूर जाएगे नाम में क्या रखा है एए नाहिलो नासमजो एए जूटो एए बेमानो काम करो काम क्या ये गलत है निती आयोग निती आयोग की रिपोर्ट उठा कर देख लीजे मीडिया वालो खाबल है मुझसे खाबल मुझसे पड़े लिखे मुझसे समझदार मुझसे दूरंदेश मुझसे ज्यादा सोच फिकर करने वाले और मैं तो खुला कह रहा हूँ मोदी और योगी का मैं तो दुश्मन हूँ शायद आप उनके दोस्त है बताओ उनको जाकर बोलो निती आयोग क्या कह रहा है निती आयोग की लेटिस रिपोर्ट कह रही है मेरे मरठा भाईयो के सबसे पिछडा हुआ जी एस डी पी कम है रोजाना की कमाई पानी नहीं मिल रहा है बीमारी के लिए तड़प रहे है मिती आयोग कह रहा है कि वो मरठा भाईयो का रीजन है मैं इम्तिया जलील साफ से भी कहूंगा सीमाचल की तरकी के लिए मन्यलिस रही है आप पारिमेंड में थे तो आप भी रड़े अब आप आओ मैं भी आपके साथ हू हम मरठा भाईयों की खुशानी में परकी करेंगे लेंगे हम मरठों को साथ में लेंगे मुसल्वानों को लेंगे हिंदुओं को लेंगे मरठों को लेंगे दलितों को लेंगे S.C.O. को लेंगे S.V. को लेंगे सुब को लेंगे और मरठों और मरठवाडा के लिए हम लड़ेंगे क्या मेरी बास से आप राजी है राजी है मेरी बास सही है सही है तो नारे तक्मीर नारे तक्मीर मरथा चीत मिनिस्टर नहीं चाहिए मरथवारा में पानी चाहिए मरथा मिनिस्टर नहीं चाहिए मरथों को नौकरिया चाहिए मरथा वो क्या कहतें गाडियन मिनिस्टर मरथा गाडियन मिनिस्टर नहीं चाहिए मरठों और मरठवाला को उसका हक चाहिए यह हम चाहते हैं यह हमारी सोच है यह हमारी फिक्र है मैंने आप से पहले भी का कि क्या उद्दव थाकरे अपना सबख पढ़ाने में कामियाब हो गए या नहरू गांदी खांदान अपना सबख पढ़ाने में कामियाब हो गए मेरी इस बात को याद रख लो अपने ओट की एहमियत को समझो यहां मौजूद सारे लोगों से कहूंगा कि जमूरियत के इस जशन यह एलेक्शन में तुम्हारी सबसे बड़ी अगर कोई ताखत है तो याद रखो वो तुम्हारा ओट है ओट का सभी इस्तेमाल करो अगर ओट का गलत इस्तेमाल करोगे तो नहीं मालूम कौन तुम्हारे ओट को ले जाकर हिंद तुआ के दामन में उनके खदमों में डाल देगा क्या गैरेंटी है पुरी गैरेंटीओं का दौर चलवा है हमारे पास भी छे गैरेंटी आई करनातक में भी गैरेंटी आई हर्याना में भी गैरेंटी आई मिस्टर मोदी ने कहा के मोदी की गैरेंटी वाँ वाँ ठीक है भही वाँ भी गैरेंटी याँ भी गैरेंटी इनकी भी गैरेंटी उनकी भी गैरेंटी चाहे वाले की भी गैरेंटी गैरेंटी तो है है लेकिन यह गैरेंटी है न मैं यह यहां मौझूद यह लोगों का सवाल है क्या शरत पवार गैरेंटी देंगे कि एलेक्शन के बाद आप मोदी के साथ नहीं जाएंगे कि आजीत पवार साब आप गारंटी देंगे कि एलेक्शन के बाद आप शरत पवार के पास दुबारा वापिस नहीं जाएंगे क्या उद्दफ ठाकरे आप गारंटी देंगे कि एलेक्शन के बाद आप फिर चायवाले के पास चाय की प्याली लेके नहीं जाएंगे क्या शिन्डे गारंटी देंगे कि एलेक्शन के बाद वो ठाकरे के पास दुबारा नहीं जाएंगे नहरू और गांदी क्या इस बात की गारंटी देंगे कि वो कभी भी बीजेपी और मोदी के साथ नहीं जाएंगे हिंदुत्वा के साथ नहीं जाएंगे अरे आज कांग्रिस का शिफसेना के साथ इत्यात करना ये है इस बात को बोलना है इस बात को तसलीम करना है कि हम हिंदू है हिंदुत्वा पॉलिटिक्स हम में है और हम हिंदुत्वा पॉलिटिक्स को खुबूल करते है दारेकली तो खुबूल नहीं किये इंडारेकली खुबूल कर लिए कोई ऐसा खाता है तो कांग्रेस ऐसा खा रही है यही है यही है समझो मेरी इस बात को सियासी इस शोरो उन में तुमारी आवाज गुम गई है हर किसी की आवाज है राव की आवाज है, रड़ी की आवाज है पाटिल की आवाज है, पटेल की आवाज है गांधी की आवाज है, पवार की आवाज है हर किसी की आवाज है अगर आवाज नहीं है तो ला इलाहा इल्लाह महम्मद रसुल्लाह कलमा पढ़ने वाले की आवाज नहीं है और मैं इस सियासी शोर गुल में नारे तक्बीर अल्लाहु अक्बर की आवाज को फिजाओं में गुन्जाने के लिए जोरदार नारा लगाने के लिए आया हूँ अपनी जात के लिए नहीं आया हूँ मैं तुम्हारी इज़त के लिए आया हूँ तुम्हारे वजूद का एसास दिलाने के लिए आया हूँ कि हम जिन्दा है हम मुर्दा खौम नहीं है तुम जिन्ना खूमो अगर तुम जिन्ना खूमो तो उठो उठो एक मरकज सियासी पे जमा हो जाओ उठो और एक हो जाओ अगर तुम एक नहीं होंगे तो याद रख लो तुम्हारा वजूद खत्रे में है यही जोश यही वलवला यही उठना बीस तारीख के दिन है उठो गयना उठो गयना नाइम फाटी फाइव नाइम फाटी फाइव कैम्पेमिंग का टाइम दज बजए अभी पंद्रा मिनद बुखी है अरब भाई पंद्रा मिनद बाकिया सबर करिए ना वो दोरा पीछा चोड़ती है ना मैं उसका पीछा चोड़ सकता है चल रहिए मगर क्या गूज है नारे तक्बीर नारे तक्बीर नारे तक्बीर अल्हम्दिल्ल्ला अल्हम्दिल्ल्ला खुदारा मेरी बात को समझो वक्त नाजुक है हमारा सबसे अवलीन फरीजा क्या है क्या है माराश्ट्रा में बीजे पी और शिंडे सेना और अजीद पवार के हुकुमत को शिकिस देना हराना है उसके साथ उसके साथ हमारी जिम्मेदारी है जहां जहां हमारे नुमाइंदे हैं हमको अपने नुमाइंदों को भी कामियाब करना है मैं आपके जोश की ख़दर करता हूं आपके जोश का इहतराम करता हूं याद रखो वो हम जिसके पास सिर्फ जोश है और होश नहीं तो वो हम कामियाब नहीं होती वो ही खाम कामियाब होती है जिस खाम के पास जोश भी होता है और होश भी होता है थोड़ी देरे सुन ले अपनी बात को खत्म करूँगा बारा मिनिट है सबर से सुने वक नादुक है मेरा पेवाम है तुम से के हिंदोस्तान के तुम किराईदार नहीं तुम हिंदोस्तान के बराबर के शेरी हो और तुम्हारी हक की लड़ाई लड़ने के लिए आया हो तुम्हारा तावन चाहिए तुम्हारी द्वाए चाहिए तुम्हारा साथ चाहिए तुम्हारा जोश साथ चाहिए तुम्हारा होस चाहिए क्या तावन दोगे क्या तुम्हारी ताखत दोगे क्या तुम्हारा इत्धाद दोगे अगर मैं आज इस आवाम से इत्धाद की अपील कर रहा हूँ तो मजलस से इत्धाद मुस्लमीन से किसी भी वजा से दूर होने वाले हर फर्द हर मर्द हर खवातीन हर खायच से अपील करता हूँ कि आओ इस जमात में आजाओ वापिस आजाओ यह जमात तुमारी भी है यह तुमारी थी आओ हर वो शख्स हर वो मन्यनिस का चढ़ने वाला किसी वजा से नाराज है किसी वजा से दूर है तो अग्बर अग्बर अजाओ यहां खड़े होकर अपनी जमात और अपने इन खायदीन की तरफ से मैं माफी चाहता हूँ मगर यह कहना चाहता हूँ कि खुदारा अपनी जात की लिए अपने खुद के नफस के लिए जमात को कमजोर न करो मैं नहीं रहूँगा तुम नहीं रहोगे लेकिन जमात हाइम वद्दाय में रहेगी खुदारा आओ हम अपने कुर्सिया तुमको देने तेया बहुत से उल्मा मशाइखीन वुकला दॉक्तर्स इंजिनियर रोज मर्रा की मजदूरी करने वाला एक मजदूर या कोई भी मेरा भाई कल वगए भाई जो मुझसे नाराज है मैं उससे अपील करता हूँ के आजाओ ये वक्त है ये वक्त है दो मिनट की खामोशी दो मिनट की खामोशी मेरी बाद को सुन लो मारास्वा की तारीख में ऐसा सुनेरा वक्त नहीं आया जो अब है अगर हम नजम हम मुतहिद हम एक और अगर हमारे दस एमेले आ जाएंगे ना ठाकरे ना शिन्ने ना गांधी ना प्यार हमारी मर्जी हमारी अजाज़त के बगएर कोई भी तखते नहीं बैठ सकता सुनेरा माख़ा सम्झो तुम बाशागर हो तुम क्या हो बाशागर हो जिसको चाहे तखत पे बिठा सकते हो जिसको चाहे तखत पे आउना लिटा सकते हो सम्झो इस बाद को मैं किसी का माम नहीं लाँ मगर हर एक से अपील कर रहा है आओ ये तुम्हारी जमाद है ये तुम्हारी अपनी जमाद है अगर तुम एक बात कहूंगा एक बात कहूंगा एक बात सुनो सुनो मेरे भाई एक बिंज होता है ना बिंज बिंज को जमीन में बोते हैं ना जमीन में बोने के बाड अपने पसीने से अपने खून से उस जमीन को सेचते हैं वो बिंज एक पोदे का शकल थियार करती है फिर उसके बाड वो पोदा एक दरख बनता है और दरख बनने के बाड उस दरख में क्या आते हैं फल आते हैं फल ये वक्त ये वक्त सुनो ये वक्त सुनो हमने बीन बोलो हुँ न पसीने से सैचा जमीन को पहदार जान लगे और वो जान में आज फल है ये फल खाने का वक्त है फल्दार दरख को काटने का वक्त नहीं है खुदेरा इस बात को समझो मेरे उल्मा ये बात को समझिए मेरे मशाख इस बात को समझिए मेरे डक्तर साहबीन इस बात को समझिए मेरे दुकला साहबीन समझिए मेरे गरीम मुसल्मान भाई यो इस बात को समझो ये फल खाने का वक्त है फल दार दरख को काटने का वक्त नहीं है खुदारा एक हो जाओ आपका जोश आपकी बेचेनी है नहीं तो बहुत सोच के आया था जरा चाय चाय भी बोलूँगा चाय वाले को भी बोलूँगा मगर आप बोलने नहीं दिये लेकिन ये जरूर है अभी इमत्याज जलील साथ बोले न अभी इमत्याज जलील साथ बोले योगी आने वाला है योगी योगी मौधी तेरे आने के बाद अगबर भी आने वाला है मौधी तेरे आने के बाद अगबर भी आने वाला है हम जवाब देंगे जिन्दगी गुजर गई चाई बनाने में लेकिन चाई क्या होती है कैसी बनती है चाई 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 की पत्ती चाई की केटली चाहे का पानी चाहे का चुला चाहे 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 हम बोलेंगे बीस तारीख को पतंग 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 रहेगी क्या रहेगी पतंग रहेगी आखरी आखरी एहम बाद आखरी एहम बाद दस साल के बाद आया था अल्हम्दलिल्ला जोश तो आज भी है बाखी दस साल बाद आया लेकिन वलवला आज भी बाखी है दस साल बाद आया मगर तुमारे जोश ने मुझे और जवान बना दिया वादा है वादा है माराष्ट्रा की सियासत में इंतियास जलील और दूसरों के साथ अग्बर उद्दीन वैसी भी अब खाने से खाना मिला कर खरा रहेगा और अग्याबाद हो नामे हो उसमान अबाद हो या शोलापूर हो या मुम्मई हो अब अग्बर उद्दीन वैसी आता रहेगा जाता रहेगा हर उएर पर नदर डालेगा जिन्दगी में जिन्दगी में मैंने कभी भी अउट नहीं मागा मैं मैं छे एलेक्शन जीत गया आप कितने छे अब तीज वरस होते हैं मगर आप से कहूँगा आप इस एलेक्शन में मनिलिस के साथे साथ इंतियास जलीव और नासिर साथ के साथे साथ और हमारे दलिद भाई के साथे साथ आप अपने अग्बर उशी को भी दे रहे हो आपकी हर तकलीब में अग्बर उशी आएगा आपके हम दुक में आएगा आपके साथ रहेगा इनिशालाथ अटाला हम दीस तारीख को दीस तारीख को आस्मान में सरफ पतंपतंपतंपतंपतंपतंपतं रहेगी हिंदोस्तान हिंदोस्तान हम सब एक है और हम सब एक रहेंगे और अन्याबाद हमारा था हमारा है हमारा रहेगा वाखर दारहम्मिरिल्ला रब्लालों के लिए पहुंची है जो भीड उन्हें सुनने के लिए पहुंची है इससे ये बात साफ समझ में आती है कि इस बार महरास्टर में और इंडिया मजलिस से इत्यार मुस्लमीन को हरा पाना मुश्किल ही नहीं लगभग नामुम्किर होने वाला है आपको बताते चले कि अब्ट को भी अंदाजा लगाया जा सकता है कि महरास्टर में जनता उन्हें पसंद कर रही है आपको क्या लगता है कि अकब रुद्दीन वैसे के पहुंचने के बाद जनता जो है और इंडिया मजलिस से इत्तिहादर मुस्लमीन पर भरोसा करेगी अपनी राई कॉमेंट सेक्शन म जरूर लिखेगा